जर बहुत लगता है कोई अधिकार इंदी फून करो तो पहते हैं कि उसका वेडियो बना भेजो और वेडिया की जानबचा भागी की वीडियो बनें अइसा है कि ये चार पान दिन से चक्कर लगा रहा था जब ही पूर करते हैं तभी यही बात आते हैं कि निसान भेजिए गा उसका पूर्टु लेकर भेजिए गा हम लोग आप पूटो निसान पाज आएं तो का पकड़ न पाएं पकड़ के बन भीगागाल इनको दें कि हम पकड़ लिया पकड़ लिया तब हम कोई नाम देने आएंगे क्या तो जो ऐसे महोल हैं हमरे लोगन के देही में डेर पैदा कर रहे हैं और गरीब लोग हैं पला दरवाजा लग यह बच्छों करके आएं आम चार पर पेड़ बैठें जब तक हम बैठें तक भेड़ी आया अब मेरे पीछे से पगल लिया चिलाने लेगे लेदिया तक भाइट निकर देशिए तोर करें तक वो निकर भी खेटें हैं छोड़ दिया धान छोल दिया है जानवार चल ले अब यूना उपार है थी दूर दस आदमी बड़ाबर चले कर थे अकेल हो तो संका घूसी है बच्चों कि इहां रात भर पहरा लगावा जात है जो आला बहावा जात है फिर हार नाका नाका बैठा जात है तो इमें बचावा जात है घर में बाथरूम नहीं है कि पेशाप के लिए जा सके दरवाजे नहीं है कि घर को बंद कर सके ये लोग बाहर निकलते हैं तो भेडिया हमला कर देता है इनकी गरदन देखिये भेडिये के वार से तो बच गए लेकिन जो डर इनके मन में है हम उसे महसूस नहीं कर सकते अस्पताल में लेटे इस बच्चे को देखिए भेडिये के हमले में अब तक 10 लोग जान गवा चुके हैं बच्चों की हालत ऐसी है कि उसे हम वीडियो में नहीं दिखा सकते हालाकि इस खौफ को समझने की कोशिश कीजिए पहला वीडियो देखिए बिना जखिए घर से बाहर देख जरूर रही हैं लेकिन खौफ इनके चहरे इनके शरीर इनके दिल में है चौथा वीडियो देखिए रात को लोग भेडिये को ढून रही हैं लोग सो नहीं पा रहें किसी ने बताया कि जाग कर जिन्दकी कट रही हैं किसी का बच्चा चला ना ज रक्स ताकि भेडिये को कैद किया जा सके ये खौफ ये संसनी भेडियों का डर उनका तांडव इन सब ने गांवालों की जिन्दकी हराम करती हैं उपर से ऐसे कई परिवार हैं जो अपने बच्चों को खो चुके हैं और कई ऐसे अब परिवार हैं जो भेडियों से अपने बच्चों को बच्चाने में लगे हैं लोकले टीम के लिए बहराइच से बिन्नू बालमेकी की रिपोर्ट